नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के मुख्य समाचार के इस वीडियो में, जहां हम आपके लिए हर दिन लेकर आते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। एक एक करके 50 बड़ी खबरों को सिर्फ 10 मिनट में जानेंगे। वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। साथ ही आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें। साथ ही वीडियो के नीचे दिए गए इस लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा लें और इस घंटी को भी दबाएं ताकि आपको दिन भर की बड़ी खबरों की जानकारी लगातार मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। चीन को मिलेगा मुंहतोड़ जवाब, बॉर्डर पर एस फोर हंड्रेड तैनात करने की तैयारी में जुटा भारत, अप्रैल तक चालू होगी पहली यूनिट। जी हां, भारत ने S four hundred missile defence system को तैनात करने पर काम शुरू कर दिया है। यह रूस में निर्मित उन्नत सतह से हवा में मार करने वाला मिसाइल सिस्टम है, जिसकी पहली यूनिट अप्रैल में ऑपरेशनल हो जाएगी। मामले की जानकारी रखने वाले लोगों का कहना है कि चीन के खतरे से निपटने के लिए सभी पांच यूनिट को जरूरी क्षेत्रों में तैनात किया जाएगा। रिपोर्ट के अनुसार एस फोर हंड्रेड सिस्टम की सभी पांच यूनिट के अगले साल तक चालू होने की उम्मीद है। एक ऐसा मिसाइल सिस्टम है जो 40 किलोमीटर और 400 किलोमीटर के बीच की दूरी पर दुश्मन के विमान या मिसाइल को मार सकता है। साथ ही इसमें शक्तिशाली रडार लगा हुआ है, जिसे हम डिफेंस सिस्टम का दिल कह सकते हैं। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो हर घर का पता बताएगी यूनिक आईडी। जैसे आपके पास है आधार, वैसे ही मकान का होगा स्पेशल कोड। जी हाँ, आप जब भी अपने परिचय के साथ अपना एड्रेस बताते हैं तो गली, मोहल्ला, लैंडमार्क, गांव, शहर, राज्य, पिन कोड वगैरह सारा कुछ लिखना होता है। वहीं ऑनलाइन शॉपिंग में डिलीवरी के लिए सही पता का होना बहुत जरूरी होता है, लेकिन जल्द ही आपके घर का यूनिक पता होगा। जिस तरह आपकी पहचान के लिए आधार कार्ड है, यूनिक आधार नंबर है, उसी तरह आपके मकान का भी यूनिक आईडी होगी। हर राज्य के हर गांव, शहर के हर मोहल्ले में स्थित हर भवन का एक डिजिटल कोड होगा। संभावना है कि आने वाले समय में यह डिजिटल कोड पिन कोड की जगह ले लेगा। देश में करीब पचहत्तर करोड़ मकान है। डाक विभाग का लक्ष्य है इन सभी के लिए बारह डिजिट की यूनिक आईडी तैयार करना। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो खत्म होगा चीनी दबदबा, भारत में बनेंगे सस्ते स्मार्टफोन, केंद्र ने मांगे घरेलू टेक कंपनियों से आवेदन। जी हां, भारतीय स्मार्टफोन मार्केट में चीनी, ताइवान और अमेरिकी टेक कंपनियों का दबदबा है, लेकिन भारत सरकार विदेशी कंपनियों की बराबरी में घरेलू स्मार्टफोन कंपनियों को खड़ा करना चाहती है, जिससे भारत में सस्ते स्मार्टफोन का निर्माण हो सके। Ministry of electronics and information technology इस दिशा में तेजी से काम कर रही है और करीब सौ घरेलू कंपनियों को सेमीकंडक्टर चिप डिजाइन के लिए आवेदन मांगा है, जिससे भारत में सेमीकंडक्टर को डिजाइन किया जा सके। भारत सरकार देश में सेमीकंडक्टर चिप डिजाइन इकोसिस्टम का विकास करना चाहती है ताकि विदेशी स्मार्टफोन के दबदबे को कम किया जा सके। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो अब पेंशन हासिल करने के लिए सिर्फ आपका चेहरा आएगा काम, दस्तावेज जमा कराने की नहीं पड़ेगी जरूरत। जी हां, कार्मिक राज्य मंत्री ने यूनिक फेस रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी को लॉन्च किया है। यह पेंशन धारकों के लिए लाइफ सर्टिफिकेट के प्रमाण के तौर पर काम करेगी और रिटायर्ड और वृद्ध नागरिकों के लिए आसानी को सुनिश्चित करेगी। सभी पेंशन धारकों को पेंशन जारी रखने के लिए सालाना अपना लाइफ सर्टिफिकेट जमा कराना होता है। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि लाइफ सर्टिफिकेट को देने की यह फेस रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी ऐतिहासिक और दूर तक पहुंच वाला सुधार है। इससे न केवल अड़सठ लाख केंद्र सरकार के पेंशन धारकों की जिंदगियों को छुएगा, बल्कि और राज्य सरकारों की भी मदद करेगी। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो ऐसी जमीन बेचने पर नहीं देना होगा GST. बिजली सीवर की सुविधा हो तो आसानी से बचा सकते हैं टैक्स। जी हाँ, Goa authority of advance ruling ने जमीन बेचने से जुड़ा एक अहम फैसला दिया है। एएआर ने अपने फैसले में कहा है कि अगर किसी जमीन पर पहले से बिजली के पोल लगे हो, ड्रेनेज लाइन बिछी हो और उस प्लॉट तक सड़क जाती हो तो इस जमीन को बेचने पर GST नहीं देना होगा। एएआर के मुताबिक इस तरह की जमीन की बिक्री वैसे ही होगी जैसे सामान्य प्लॉट की होती है। इसके लिए किसी तरह के GST देने की जरूरत नहीं है। इसके विपरीत गुजरात एएआर ने एक फैसला दिया था और बताया था कि सुविधाओं से लैस जमीन की बिक्री पर GST देना होगा। गोवा एएआर का यह फैसला पिछले साल का है, लेकिन अभी सार्वजनिक हुआ है। बिजली के पोल, ड्रेनेज लाइन और अप्रोच सड़क वाले जमीन की बिक्री को GST के दायरे से बाहर रखा गया है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो कैबिनेट का फैसला, स्कूली शिक्षा बढ़ेगी नई उड़ान। प्ले स्कूल की तर्ज पर सभी सरकारी विद्यालयों में खुलेगी बाल वाटिका। जी हाँ, राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुरूप स्कूली शिक्षा को नई ऊंचाइयों पर पहुंचाने के लिए सरकार ने कई अहम फैसले किए हैं। इसके तहत अगले पांच साल में स्कूली शिक्षा पर करीब तीन लाख करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे, जो केंद्र और राज्य दोनों मिलकर उठाएंगे। सभी सरकारी स्कूलों में प्ले स्कूल की तर्ज पर बाल वाटिका खुलेगी। यहाँ तीन साल से अधिक उम्र के बच्चों को खिलौनों पर आधारित शिक्षा दी जाएगी। वहीं अगले दो सालों में देश के सभी स्कूलों को डिजिटल बोर्ड सहित दूसरे अत्याधुनिक संसाधनों से भी लैस किया जाएगा। योजना के स्वरूप में बदलाव से स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता में और सुधार आएगा। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो अब दिल्ली में दौड़ेगी इलेक्ट्रिक बसें। बस में महिलाओं के लिए होगी गुलाबी कलर की रिजर्व सीटें। जीपीएस लाइव ट्रैकिंग, सीसीटीवी कैमरे से होगी लैस। जी हां, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने पहली ऑल इलेक्ट्रिक डीटीसी बस को हरी झंडी दिखाई है। दिल्ली शहर में वायु प्रदूषण के खिलाफ लड़ाई में मदद करने के लिए इलेक्ट्रिक बसों को लाया गया है। सरकार डीटीसी बसों को सीएनजी से इलेक्ट्रिक बस में बदलने की कोशिश कर रही है। दिल्ली में जहरीले वायु प्रदूषण की वजह से व्हीकल से होने वाले प्रदूषण को भी माना जाता है। डीटीसी बोर्ड ने एक हजार पंद्रह इलेक्ट्रिक लो फ्लोर एसी बसों को चलाने की मंजूरी दी है। अभी डीटीसी बसें सीएनजी पर चलती है। इनमें डीजल बसों की तरह प्रदूषण तो नहीं होता, लेकिन इन्हें शून्य उत्सर्जन वाला नहीं कह सकते हैं। इन बसों में जीपीएस लाइव ट्रैकिंग, सीसीटीवी कैमरे और पैनिक बटन वाली सुविधाएं दी गई है। साथ ही इन बसों में महिलाओं के लिए गुलाबी कलर की रिजर्व सीट है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो राम भक्तों के लिए बड़ी खुशखबरी, श्रद्धालुओं के लिए दिसंबर 2023 तक खुलेगा भव्य राम मंदिर, 2025 में पूरा होगा काम। जी हां, देश और दुनिया भर के राम भक्तों के लिए अयोध्या से एक बड़ी खबर आई है। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट ने दावा किया है कि दिसंबर 2023 तक राम मंदिर में श्रद्धालु अपने आराध्य राम लल्ला का दर्शन कर सकेंगे। अयोध्या में बन रहा राम मंदिर 2023 दिसंबर तक राम भक्तों के लिए खोल दिया जाएगा। पूरा राम मंदिर परिसर भले ही बनकर तैयार न हो, लेकिन तब तक गर्भगृह बनकर तैयार हो जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राम मंदिर का निर्माण कार्य अयोध्या में काफी तेजी से चल रहा है। कोरोना की तीसरी लहर का अर्थव्यवस्था पर पड़ रहा है असर। कैट ने कहा, देश भर में पिछले पंद्रह दिनों में पचास फीसदी से ज्यादा व्यापार गिरा।
जी हाँ, देश भर में कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर अलग अलग राज्यों में कई तरह के प्रतिबंध लगाए गए हैं, जिसका सीधा असर व्यापार और आर्थिक गतिविधियों पर पड़ा है, जिसके चलते देश भर में अलग अलग सामानों के व्यापार में पिछले पंद्रह दिनों में औसतन पचास फ़ीसदी से ज़्यादा की कमी आई है। देश में कुल रिटेल व्यापार लगभग 150 लाख करोड़ रुपए का होता है। यह बताते हुए confederation of all India traders ने केंद्र सरकार और सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों से कहा है कि कोरोना से बचाव के लिए हर संभव कदम उठाया जाए, इस पर कोई दो राय नहीं हो सकती है, लेकिन प्रतिबंधों के साथ व्यापारिक और आर्थिक गतिविधियाँ भी सुचारू रूप से चलते रहे, इस बारे में भी सरकार विचार करे। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो hit and run road accidents में मारे गए लोगों के परिवारों के लिए मुआवजे की राशि को सरकार जल्द ही पच्चीस हज़ार रुपए से बढ़ाकर दो लाख रुपए करेगी। जी हाँ, सरकार ने हिट एंड रन सड़क दुर्घटनाओं में मारे गए लोगों के परिवारों के लिए मुआवजे की राशि को पच्चीस हज़ार रुपए से बढ़ाकर दो लाख रुपए करने का प्रस्ताव रखा है। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने हिट एंड रन सड़क दुर्घटना पीड़ितों के लिए मुआवजे की राशि बढ़ाने के लिए एक योजना प्रस्तावित की है, जिसमें सड़क दुर्घटनाओं में गंभीर रूप से घायल होने पर पचास हज़ार रुपए का मुआवजा देने का प्रस्ताव रखा गया है। ड्राफ्ट स्कीम के तहत मंत्रालय ने दावों के त्वरित निपटान के लिए समिति का गठन करेगी। सरकार मोटर व्हीकल एक्सीडेंट फंड बनाएगी, जिसका इस्तेमाल हिट एंड रन एक्सीडेंट के मामले में मुआवजा और दुर्घटना पीड़ितों के इलाज के लिए किया जाएगा। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो ओमिक्रॉन की उल्टी गिनती शुरू। भारतीय वैक्सीन का ह्यूमन ट्रायल जल्द ही। सिर्फ़ नए कोरोना वेरिएंट को बनाएगी निशाना, पुणे की कंपनी ने की है तैयार। जी हाँ, कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन पर पहले से मौजूद कोविड 19 वैक्सीन के असर को लेकर भले एक्सपर्ट्स में अलग अलग राय हैं, लेकिन अब खास तौर पर इसी वेरिएंट को निशाना बनाने वाली वैक्सीन भी जल्द ही आ रही है। खास बात यह है कि ओमिक्रॉन को हराने वाली यह नई वेरिएंट स्पेसिफिक वैक्सीन भारत में ही बनी है और जल्द ही इसके ह्यूमन ट्रायल शुरू होने जा रहे हैं। वेरिएंट स्पेसिफिक वैक्सीन देश की पहली एमआरएनए टेक्नोलॉजी पर आधारित वैक्सीन है। बता दें कि इससे पहले यही कंपनी कोरोना के अब तक का सबसे खतरनाक साबित हुए डेल्टा वेरिएंट के लिए भी ऐसा ही वेरिएंट स्पेसिफिक वैक्सीन बना चुकी है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो चीनी हैकर्स भारत की रक्षा तैयारियों में सेंध मारने की कर रहे हैं कोशिश। सुरक्षा एजेंसियों ने सरकार को दी 40 कंप्यूटर्स की जानकारी। जी हां, चीन के हैकर्स ने भारत की रक्षा तैयारियों की जानकारी हासिल करने के लिए देश के डिफेंस सेक्टर पर साइबर अटैक करने की कोशिश कर रहे हैं। सुरक्षा एजेंसियों ने सरकार से ऐसे 40 कंप्यूटर्स की जानकारी शेयर की है, जिसे हैक करने की कोशिश की गई। साथ ही 100 से ज्यादा वेब एप्लीकेशन का पता लगाया गया, जिसके जरिए हैकिंग की कोशिश की जा रही थी। साइबर अटैक की जानकारियों को केंद्र के साथ साथ राज्य सरकारों से साझा की गई है। चीन ये पता लगाने की कोशिश में है कि Bharat anti missile defence system के साथ साथ अपने फाइटर जेट से लेकर दूसरे हथियारों को कहां कहां तैनात कर रहा है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो एसबीआई एटीएम से कैश निकालने के बदल गए हैं नियम, जान लीजिए प्रोसेस वरना अटक जाएँगे पैसे। जी हां, बैंक ग्राहकों के लिए काम की खबर है। बैंक ने एटीएम से कैश निकासी के नियमों में बदलाव कर दिया है। एसबीआई ने एटीएम से ट्रांजैक्शन को और अधिक सुरक्षित बनाने के लिए एक नई पहल की है। अब एसबीआई एटीएम से कैश निकालने के लिए आपको ओटीपी।
दर्ज करना अनिवार्य होगा। अब नए नियम के तहत ग्राहक बिना ओटीपी के कैश नहीं निकाल सकता है। इसमें कैश निकासी के समय ग्राहकों को उनके मोबाइल फोन पर एक ओटीपी मिलता है, जिसे डालने के बाद ही एटीएम से कैश निकलता है। आपको बता दें कि दस हजार और उससे ज्यादा रकम निकासी पर यह नियम लागू हुए हैं। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो आम आदमी को महंगाई का झटका, नहाना और कपड़े धोना भी महंगा, प्रमुख कंपनी ने बढ़ाया दाम, जानिए कितनी होगी जेब ढीली। जी हां, देश के लोगों को अब अपने घरेलू खर्च में और अधिक झटका लगने जा रहा है। रोजमर्रा की जरूरत के साबुन सर्फ के दामों में फिर से बढ़ोतरी हुई है। एचयूएल ने डिटर्जेंट श्रेणी में एक किलोग्राम और 500 ग्राम दोनों पैक के लिए व्हील की कीमत बढ़ाए हैं। यह बढ़ोतरी तीन दशमलव पाँच प्रतिशत की गई है। इसी तरह सर्फ एक्सल जैसे महंगे उत्पादों के दाम अधिक बढ़ाए गए हैं। अब एक किलोग्राम पैकेट के लिए चौदह रुपए ज्यादा खर्च करने पड़ेंगे। वहीं कंपनी ने अपने लोकप्रिय साबुन लक्स और लाइफ बॉय के दाम भी बढ़ा दिए हैं। इसके दाम करीब आठ से बारह फीसदी महंगे हुए हैं। कंपनी के अनुसार कीमतों में बढ़ोतरी कच्चे माल के दामों में वृद्धि के चलते हुए हैं। दोस्तों, आज की खबरों में बस इतना ही। इसी तरह हर रोज काम की खबरें जानने के लिए आप हमेशा हमारे साथ जुड़े रहें। हमारे साथ जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए इस लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा लें और साथ ही इस घंटी को भी दबाएं ताकि आपको हर खबर की सटीक जानकारी मिल सके। जय हिंद, जय भारत।